अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रुकैया, आप देख रहे हैं pyariruqayakakitchen। आज मैं आपके साथ बहुत ज़बरदस्त सी एक इन्फॉर्मेशन सी वीडियो लेकर आई हूँ जो कि है baking oven के बारे में। Electric oven का एक वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो मैंने यूज़ किया है और एक gass oven जो मैंने यूज़ किए हैं दो, उनके बारे में आपको डिटेल वीडियो देने वाली हूँ। अगर आप लोग होम बेकर्स हैं या आप लोग घर के लिए ओवन लेना चाहते हैं तो ये सिर्फ दो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बिजली का बिल कितना आता है अगर electric oven यूज़ करते हैं, gass oven अच्छा है नहीं है, उसके बारे में आज कौन सी कंपनी यूज़ कर रही हूँ, किस तरह से इसके साथ जो है वो आ, कैसा रहा है मेरा एक्सपीरियंस इन ओवन के साथ। तो यहाँ पर अगर आप होम बेकर हैं ना, तो अगर आप लोगों ने इकट्ठे पिज़्ज़े बनाने हो, दो से तीन piza बनाना हो या दो से तीन स्पंज बनाने हो, cake बनाने हो, कप केक्स बनाने हो, तो उसके लिए ओवन का होना थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है कि टाइम की बचत हो जाती है, एक साथ इकट्ठी चीज़ें बन जाती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो ओवन है ये आज से दो साल पहले लिया था और ये जो है ना ये क्राउन कंपनी का ओवन है और ये इसका जो है ना ग्रिल और चरगा वगैरह भी आप इसमें कर सकते हैं, केक्स, piza, हर चीज़ इसमें बेक हो जाती है। ये gass oven है। दो साल पहले ये अठारह हज़ार रुपये का लिया था और दो साल इसको यूज़ किया है और माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा इसके साथ। ये मेरी अम्मी के घर मेरी भाभी का ओवन है और इससे पहले जो था ना हम लोग cooking रेंज यूज़ करते थे। Cooking रेंज का सिर्फ मसला इशू ये होता है कि वो बहुत बड़ा साइज़ होता है। अगर हमने दो पाउंड का भी स्पॉन्ज बेक करना हो या एक मीडियम साइज़ का piza भी बेक करना हो ना, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा देर तक वो प्री हीट होने के लिए टाइम बहुत ज़्यादा लेता है। बस उसका सिर्फ ये इशू था। तो बाकी ये वाला जो ओवन है ये आपको मैंने बता दिया, क्राउन कंपनी का ओवन है और ये जो है तकरीबन इसका टाइमर 55 मिनट तक हो जाता है। लाइट इसके अंदर है और इसके अंदर आप इसकी ग्रिल वगैरह मूव होती है इजीली और ये ग्लास में है, स्टील बॉडी है इसकी ना, और रैक वगैरह इसके अंदर इजीली आप मीडियम साइज़ के चार piza, लार्ज साइज़ के दो और एक मीडियम स्मॉल, इस तरह से piza बेक कर सकते हैं, cake बेक कर सकते हैं। और ये इतना इजी हैंडल हो जाता है ना, बहुत इजी में तकरीबन एक हफ़्ते के अंदर समझ आ गया था कि इसके अंदर किस तरीके से हमें जो है ना baking करनी है और क्या टेम्परेचर रखना होगा और किस तरह से होगा। अगर गैस नहीं आ रही तो एक छोटा सा सिलेंडर जो है ना वो भी दो तीन किलो गैस अगर उसमें करवा ली जाए तो वो भी बहुत आपको इजी हैंडल हो जाता है। तो electric oven के बारे में मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो यहाँ पर जो है ना ये ओवन बहुत अच्छा काम करता है। ये इस तरह से जो रैक है ये सेंटर में रखना है अगर आप लोगों ने cake को बेक करना है, ठीक है। और इस ओवन में जो है ना आपने क्या करना है, ये रैक नीचे नहीं रखना, ऊपर नहीं रखना, बीच में रखना है, ठीक है। और जब आपने इसको बेक प्री हीट करना है ना तो 180 पे आप प्री हीट करोगे 10 मिनट के लिए, 8 से 10 मिनट के लिए। ये जो नीचे रॉड लगी हुई है ना इसको आपने ऑन कर देना है और इसके बाद आपने 180 पे लगा कर इसको तो तकरीबन आपने आठ से दस मिनट बस इनफ है और ये बहुत अच्छा प्री हीट हो जाता है, बहुत ही अच्छा हो जाता है। उसके बाद आपने क्या करना है, ये आपने रैक रख देना है और इसको जो है ना आपने 180 पे जितने टाइमिंग आपके केक्स हैं, ऑयल बेस हैं, दही बेस है, जो मर्ज़ी आपके स्पॉन्ज हैं, टी केक्स वगैरह, वो आपने उसकी टाइमिंग के मुताबिक करके तो आपने इसको बेक कर लेना है। तो ये 200 तक जो है ना वो चला जाता है ईजीली इससे, मतलब ये टाइमिंग जो है ना इसका ये बहुत ज़बरदस्त है और इजीली जो है ना इसके अंदर चीज़ें बेक हो जाती हैं, बहुत अच्छा कलर आ जाता है। और कलर के लिए आपने क्या करना है, जब आपने cake बेक करना है ना तो फिर आपने नीचे वाली ही रॉड को ऑन करना है, ठीक है। ये ये ऊपर वाली रॉड आपने तब ऑन करनी है जब आपने ऊपर से कलर देना है, जैसे नान खताई हो गया, piza की टॉपिंग पे आपने कलर देना है, लज़ा हर चीज़ जो भी आपने बेक करनी है ना टॉप पे जो आपने कलर देना होता है, तब सिर्फ नीचे वाली रॉड बंद होती है, ऊपर वाली चलती है। इसमें ये चीज़ है, ठीक है। आपकी दोनों रॉड एक साथ नहीं चलेंगी, ये गैस वाली, ठीक है। तो नीचे वाली बंद होगी तो ऊपर वाली ऑन होगी, ऊपर वाली बंद होगी तो नीचे वाली ऑन हो जाएगी, ठीक है। तो ये इसकी डिटेल वीडियो थी और ये बहुत बहुत अच्छा वर्क कर रहा है माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। और इजीली जो है ना इसमें cake रस इतने अच्छे बन जाते हैं, मतलब ऑल ऑल ओवर जो baking है ना वो इसके अंदर बड़ी शानदार रही है, अच्छा एक्सपीरियंस रहा है माशाल्लाह से। अब इसकी प्राइसेस थोड़ी सी हाई हो गई हैं, लेकिन अगर आप ओ एल एक्स वगैरह पे कहीं पे भी आप लोग इसको सेकंड हैंड परचेज़ करना चाहो तो आपके अपने ऊपर है, आप लोग ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ना ये तकरीबन जो है ना अब आप देख लें कि ये इसकी कैपेसिटी भी इतनी तकरीबन फोर्टी फाइव से ऊपर हो जाती है और अच्छा खासा जो है ना इसके अंदर कैपेसिटी आ जाती है। बिस्किट्स वगैरह रखनी हो आप डायरेक्ट इसके ऊपर रख सकते हैं, ठीक है। और ऊपर से ये जो है ना रैक उसको हटा सकते हैं सेंटर में, और इसके अंदर लाइट भी चलती है, मतलब आप लाइट ऑन कर सकते हैं और अंदर से फिर सब जो है ना मिरर के ज़रिए आप लोग देख सकते हैं cake अच्छे से राइज़ हो रहा है, piza पे कितना कलर आ गया है। और कभी जो होता है ना, जो भाभी क्या करती हैं वो खोल के ना तो देख भी लेती हैं कि piza पे इतना कलर आ गया, बंद कर दिया दोबारा। मतलब ये इतना ईजी टू हैंडल है ना कि बहुत ईजी रह गई है इसके अंदर जो है ना baking करना। लेकिन अगर आप लोगों को और भी अवन्स और भी चीज़ें अगर आप लोगों को पसंद आती हैं तो ज़रूर, तो यहाँ पर जो है ये लाइट का भी है और यहाँ पर जो है ग्रिल वगैरह करनी है उसको ऑप्शन भी मिलता है आपको, ठीक है। तो ये ईजी टू यूज़ है, हर कोई इसे ईजीली हैंडल कर सकता है। ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, जस्ट मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। हम लोगों के साथ ये अवन बड़ा अच्छा और बहुत ईजी टू हैंडल हमें रहा है ना, तो इसलिए मैंने ना ये अवन के जो ना डिटेल आपके साथ शेयर कर दी है, क्योंकि काफ़ी बहनें बोल रही थी कि आप ही हमें एक डिटेल वीडियो दे दें, आप अवन कौन सा यूज़ कर रही हैं। तो इससे पहले जो था cooking रेंज था, cooking रेंज भी बहुत अच्छा रहा था, लेकिन बहुत देर तक गर्म होने में टाइम बहुत लेता था क्योंकि उसकी कैपेसिटी बड़ी होती है ना उसकी वजह से। तो ये अवन है और ये अब की प्राइजेस का मुझे नहीं मालूम कितनी प्राइजेस हो गई हैं। और ये अम्मा के घर होता है और ये जो है ना अवन, इसमें बहुत अच्छी baking होती है, दोनों भाभियाँ बहुत अच्छी करती हैं। एक प्रोफेशनली piza बनाती है, दूसरी केक्स वगैरह piza सब कुछ बना लेती हैं। तो ये है हमारा जो सेकंड अवन जो है मेरे पास electric oven, ठीक है। ये जो electric oven है ये मैंने लिया था तकरीबन कोई ट्वेंटी थाउजेंड के समथिंग, हाँ, और फोर्टी फाइव लीटर इसकी कैपेसिटी है। और इसमें भी वो सारी मतलब इसके अंदर जो है ना ये ई लाइट वालों का ना ये otg है, baking electric oven है। ओके, तो इससे कितनी बिजली यूज़ होती है और baking कैसी रहती है और कितना इसके अंदर जो बिल आ जाता है और क्या electric oven यूज़ करना ठीक है या नहीं है। तो यहाँ पर जो मेरा एक्सपीरियंस है ये अच्छा अवन है, अब बिजली इतनी ज़्यादा खर्च नहीं करता। लाइक अगर आपने मुसलसल दो तीन घंटे चलाना है अवन, ठीक है, आपने काफ़ी piza बनाने हैं, आपने केक्स बनाने हैं और दो तीन घंटे चल रहा है, तो आप लगा लें एक डेढ़ स्त्री जो है ना, डेढ़ या दो स्त्री जितना बिल लेती है उतना ही बिल ये भी लेगा, ठीक है। और ये जो है मैंने बाई किया था, सेकंड हैंड बाई किया था, क्योंकि मुझे था कि मैं पहले देख लूँ, एक्सपीरियंस कर लूँ electric oven मेरे साथ सही बैठता नहीं, क्योंकि मुझे gass oven की इतनी ज़्यादा आदत हो गई थी ना, वो तो ऐसे था जैसे हम लोग पतीला यूज़ करते हैं, कम कर लिया आँच, ज़्यादा कर लिया आँच, तो उसका वो हैंडल था। उसके बाद जो है इसको क्या करना है, ये बहुत इजी बहुत आसान वाला है ये वाला, और इसकी बॉडी जो है बाहर से वो भी गर्म हो जाती है, हीट हो जाती है, इसमें कोई इशू नहीं है। और यहाँ पर इसको प्री हीट करने के लिए जैसे 180 पे लगाया, और ये फ़ैन अवन है। आपने जब भी बाय करना है ना अवन, जो electric oven है ख़ास तौर पे, आपने देखना उसके अंदर फ़ैन का होना ज़रूरी है। पता है फ़ैन हो जाता है ना तो फ़ैन ऑन करते हैं तो वो पूरी पूरे अवन को ना एक साथ टेम्परेचर और हीट दे रहा होता है। इसकी वजह से आपका केक्स, आपके पिज़्ज़े, आपकी हर चीज़ जो है ना परफेक्ट बेक होती है। तो यहाँ पर जो है ना ये प्री हीट 180 पर कर लें और उसके बाद 180 डिग्री जो है ना पे आप लोगों ने जब इसको प्री हीट कर लेना है 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है। सिर्फ आपने नीचे वाली रॉड ऑन कर लेनी है, 25 से 25 मिनट तक कलर देना है तो आपने दोनों रॉड्स ऑन करनी है, ऊपर वाली रॉड ऑन कर देनी है, ठीक है। अगर जब कलर देना हो वो तो हम ऊपर से रख के ना ये रॉड उठा के सबसे ऊपर वाली पे रख कर मैं तो फ़ौरन से कलर दे लेती हूँ। जैसे मैंने वो piza वाली रेसिपी है ना उसके अंदर भी बताया है, और अर्जेंट piza आ जाए कलर सिर्फ देना हो ना मुझे तो पतीले से जो मैं फ़ौरन से सिर्फ electric oven ऑन करती हूँ ऊपर से कलर देने के लिए, बाकी सारा piza वीज़ा जो है ना वो पतीले में बेक हो जाता है बहुत अच्छे से। तो 10 मिनट पहले भी इसको प्री हीट कर लें तो बिल्कुल बेस्ट रह जाता है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, अगर आपने बिस्किट्स बनाने हैं, ठीक है, तो बिस्किट्स या कुकीज़ बनानी है तो सिर्फ नीचे वाला रॉड ऑन करना है और फ़ैन ज़रूर ऑन करना है ताकि हीट मिल जाए। अगर आपने piza बनाना है तो 180 पर आपने 15 से 10 से 15 मिनट प्री हीट किया और उसके बाद आपने लो वाली जो है ना रॉड पर जो है ना आपने ऑन कर दिया और उसके बाद कलर देने के लिए आपने ऊपर वाली रॉड भी ऑन कर दी।
ठीक है। और अगर आपने केक्स बनाने हैं तो 180 पर आप प्री हीट करेंगे और 180 पर ही फिर इसको बेक कर लेंगे 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर। सिर्फ नीचे वाली रॉड ऑन करके 20 से 25 मिनट जो भी टाइमिंग होता है वो आप लोग कर लें। तो यहाँ पर सारा सबसे ऊपर जो ऑप्शन है वो आपने देखना है कि आपका कितना लगाना है आपने, उसके बाद आपने इसका फ़ैन कितना ऑन करना है, ये सारी चीज़ें जो है ना वो आपके साइड पर होती हैं। टाइमर सबसे लास्ट में होता है कि आपने टाइमर कितना लगाना है। इस पर आप टाइमर लगा के ना टेंशन फ्री हो जाते हो कि 20 मिनट का टाइम लगाया था और 20 मिनट बाद खुद ही वो आपको जो है ना वो शो ऑफ कर देता है, बेल बज जाती है इसकी कि जी अब प्री जो है ना अब टाइमर आपका ख़त्म हो गया है। तो इसके लिए ये आसानी हो जाती है। रॉड्स जो है मैं दोनों ऑन करके आपको दिखा देती हूँ कि रॉड्स जो है ना इस तरीके से जो है ना वो ऑन हो जाएंगी। नीचे वाली रॉड्स भी ऑन है, ठीक है, ऊपर वाली रॉड्स भी ऑन है। तो ठीक है, आप लोग दोनों रॉड्स ऑन करके भी baking कर सकते हैं और सिर्फ नीचे वाली रॉड ऑन करके गैस में भी आप लोग baking कर सकते हैं। तो I hope ये आप लोगों के साथ ये वीडियो है शेयर किया, I hope ये हेल्पफुल रही होगी आप लोगों को वीडियो। तो इस तरह की जो है ना अगर आप लोगों के फिर भी कोई क्वेश्चंस हैं तो आप लोग मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं जो आप लोगों को समझ नहीं आए हैं। तो अगर आप लोगों ने नॉर्मल रेंज के अंदर बहुत इजी वाली baking करनी है तो आप लोग ये वाला अवन ले सकते हैं, gass oven. अगर गैस देखें आप लोगों को आज का दौर इस तरह से है कि जिस तरह से इलेक्ट्रिक बिजली का जो बिल बिल आते हैं, यूनिट बढ़ चुके हैं और कभी गैस होती है कभी नहीं होती है, तो आपको gass oven electric oven के साथ पतीले को भी हैंडल करना आना चाहिए ताकि आप लोग इजीली मैनेज कर सकें हर चीज़ को। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।